हम सरकार से इस बात की विनती करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, जो है आनन फानन गिरफ्तार करके उस पर कार्रवाई आगे की की जाए।
जो स्टॉक जो जो स्टॉक कभी भी वीडियो डिलीट नहीं करता है, उसने डिलीट कर दिया।
हम्म। डिलीट नहीं करता। सुनने में आया है इनके नाम पे एफआईआर भी किए हैं यहाँ के जो स्टूडेंट्स इफेक्ट जी।
तो मैं उसको आगे प्रशासन से भी मैं बात करूँगी, मैं भी, मेरे पास भी कई माध्यम ऐसे हैं जो सरकार
क्यों डिलीट किया?
कि भाई जो स्टॉक से मेरा सवाल है कि डिलीट क्यों किया आपने? यानी इस लेवल का फर्जी हो रही है और जो सच में डिजर्विंग कैंडिडेट हैं, वो वर्षों से धक्के खा रहे हैं।
हम्म।
तो ये बहुत निहायत गलत बात है क्योंकि भारतीय प्रशासनिक सेवा जो आईएएस आईपीएस के माध्यम लोक सेवा आयोग देश की सबसे बड़ी परीक्षा है और ये परीक्षा इतनी आसान नहीं है, लोगों के सालों साल पूरा जीवन बीत जाता है, दस दस साल बीत।
पूजा खेड़कर का मुद्दा तो आप सभी को पता है। उसके बाद कई सारे आईएएस आईपीएस जो फर्जी थे वो पकड़े गए हैं और कुछ दिन पहले भी नोएडा में भी फर्जी आईएएस एक पकड़ा गया है और उसके बाद बहुत सारे ऐसे चेहरे हैं जो फर्जी तरीके से सिस्टम में एंटर कर रहे थे और उसके बाद जो है झारखंड में भी ऐसे एक फर्जी आईएएस डायरेक्ट मुख्यमंत्री से भी सम्मानित हुए हैं और अभी मुखर्जी नगर में गौरव कुमार नाम के एक फर्जी आईआरएस बनकर यहाँ पर स्कूल कॉलेज में Seminar कर रहा है और यहाँ के स्टूडेंट्स को भी भ्रमित कर रहा है। तो इससे काफ़ी प्रभाव पड़ रहा है। यहाँ के जो स्टूडेंट है वो शिकार बन रहे हैं मेंटरशिप के नाम से, एनजीओ के नाम से स्टूडेंट से पैसे लिए जा रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट्स ने हमें कंप्लेन किया है और अभी इसलिए हम स्टूडेंट्स के यहाँ पर फीडबैक लेना है।
मैं एनजीओ भी चलाती हूँ और इससे पहले मैं यूपीएससी एस्पिरेंट रह चुकी हूँ।
जी। Okay okay.
जैसा कि मुझे अभी इन भाई साहब ने मुझे बताया और भी लोगों के माध्यम से हमें पता चला कि ऐसा कुछ हो रहा है कि गौरव कुमार नाम का कोई आरएस, तो ऐसी कंप्लेंट हमारे पास भी आ रही है, लेकिन अगर ठोस सबूत है तब तो हम सरकार से इस बात की विनती करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर ऐसा कुछ है तो उसको तुरंत जो है आनन फानन गिरफ्तार करके उस पर कार्रवाई आगे की की जाए।
जी जी इधर आइए। हाँ। हाँ, बहुत से स्टूडेंट्स ने हमें भी कंप्लेन किया है ये चीज़। हाँ। मैम ऐसा कोई एक नहीं है, मार्केट में और भी होंगे जो फर्जी तरीके से है ना, ऐसा कर रहा है स्टूडेंट के साथ।
आग, लेकिन लेकिन बिल्कुल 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 एक केस सामने आया है, एक केस सामने आया है। इस मामले को सरकार को बड़े संगीनता से लेना चाहिए और अगर ऐसा है और ठोस सबूत अगर हैं तो ये बहुत निहायत गलत बात है क्योंकि भारतीय प्रशासनिक सेवा जो आईएएस आईपीएस के माध्यम यूपीएससी संघ लो हाँ संघ लोक सेवा आयोग देश की सबसे बड़ी परीक्षा है और ये परीक्षा इतनी आसान नहीं है, लोगों के सालों साल पूरा जीवन बीत जाता है, दस दस साल बीत जाते हैं, लोग अपने अपने घरों से जब मुखर्जी नगर जैसे, राजेंद्र नगर जैसे क्षेत्रों में तैयारी करने आते तो अपने घर बार में कई जगह ऐसे लोग होते हैं जो अपना खेत बेच के, अपनी ज़मीन बेच करके लोग यहाँ तैयारी करने आते हैं और अगर उनके साथ ऐसा हो रहा है तो उन उन बच्चों के साथ भी मेरी संवेदनाएँ हैं और मेरी अगर ऐसा है और सच में अगर ये चीज़ सत्य है तो मैं दोनों, मैं सरकार से भी और
हम्म। सबसे प्रेस्टिजियस जॉब है। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। अभी इनके नाम पे सुनने में आया है इनके नाम पे एफआईआर भी किए हैं यहाँ के जो स्टूडेंट्स अफेक्टेड हुए हैं।
बिल्कुल जी, तो मैं उसको आगे प्रशासन से भी मैं बात करूँगी, मैं भी, मेरे पास भी कई माध्यम ऐसे हैं जो सरकार से मैं बात कर सकती हूँ।
जी। जी।
लेकिन अगर है ऐसा तो मैं छात्रों से अनुरोध इस बात का ज़रूर करूँगी कि कोई भी काम बहुत सोच समझ के करिए, क्योंकि यूपीएससी सिविल सेवा की परीक्षा एक ऐसी परीक्षा है जिसमें आईक्यू लेवल बहुत ही अच्छा होना चाहिए, क्योंकि अगर हम इन छोटी छोटी चीज़ों को अगर हम पकड़ नहीं पाएँगे तो आफ्टर सिलेक्शन तो हमें पूरा देश संभालना है, पूरा जिला संभालना है।
हम्म।
जब हम एक आदमी को नहीं पहचान पाएँगे तो हम जिला और अपने देश को कैसे संभाल पाएँगे और कैसे हम अपने देश को जो हमारे आ, हमारे जो प्रधानमंत्री वर्तमान में है उनकी जो विश्व गुरु बनने की जो जो वो सोच रखते हैं तो वो कैसे पूरी होगी?
सही बात।
वो पूरी तभी हो सकती जब हमारा प्रशासन अच्छा होगा।
बिल्कुल विक्रम जी क्या कहना चाहेंगे? पिछले आठ सालों से ये बंदा जो है फर्जी तरीके से बिल्कुल विक्रम जी क्या कहना चाहेंगे? पिछले आठ सालों से ये बंदा जो है फर्जी तरीके से मेंटरशिप चला रहा है ये सब जो स्टूडेंट के साथ जो धोखा हो रहा है बहुत से स्टूडेंट शिकार हो रहा है क्या कहना चाहेंगे ये इस बात पे?
आज एजुकेशन सिस्टम में हर लेवल पर जिस तरीके से स्कैम है ना, देख के मतलब मैं जब फेस कर रहा हूँ, अपने भाइयों के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ, तो कई बार झूठे मुकदमा से लेकर और गालियाँ देने तक, डिटेन कराने पिटाने तक क्या क्या बोला जाता है मेरे को।
हाँ। हम्म। हम्म
लेकिन आप देखिए एजुकेशन सिस्टम किस तरीके से कोलैप्स कर रही है कि यूपीएससी जैसा संस्था जिस पे एक विश्वास था, मैं भी पहले जॉब में था, मेरी जॉब हुई थी, जॉब छोड़ के IAS बनने के लिए आया था कि IAS बनूँगा, लेकिन जो डिजर्विंग नहीं थे, आपने कुछ दिन पहले देखा पूजा खेडकर जो फर्जी सर्टिफिकेट लगा के सेलेक्ट हो रही है, कोई फर्जी हैंडीकैप सर्टिफिकेट बना कर रहा है, कोई फर्जी ईडब्ल्यूएस, कोई एससी एसटी का फर्जी सर्टिफिकेट बनवा रहा है, उस सिस्टम में जा रहा है और आयोग के अध्यक्ष मनोज सोनी झोला उठाकर चले जा रहे हैं।
हम्म। पूजा खेड़कर ज्योति मिश्रा।
क्या इन लोगों पर जांच नहीं बैठनी चाहिए? इन लोगों पर अगर मैं जांच बैठी होती, पिछले पंद्रह सालों का रिकॉर्ड निकाल लो, बहुत सारे ऐसे फर्जी मिल जाएंगे। और अब तो आप लोगों के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से, और जोश टॉक, जो जोश टॉक कभी भी वीडियो डिलीट नहीं करता है, उसने डिलीट कर दिया है जोश टॉक ने।
हम्म। डिलीट नहीं करता। क्या वजह होगा? जोश टॉक्स ने क्यों डिलीट कर दिया?
कि जोश टॉक ने इस गौरव नाम के लड़का है ना, हाँ, जो जो डिलीट कर दिया उसने।
हाँ हाँ गौरव कुमार। हम्म।
आखिर क्यों डिलीट किया भाई? जोश टॉक से मेरा सवाल है कि डिलीट क्यों किया आपने?
क्यों डिलीट किया?
यानी इस लेवल का फर्जी हो रही है और जो सच में डिजर्विंग कैंडिडेट हैं वो वर्षों से धक्के खा रहे हैं।
हम्म।
मतलब यहाँ जिनका नेपोटिज्म है, जान है, पहचान है, पैसे है, वो सिस्टम में जा रहे हैं। और जो किसान मजदूर के बच्चे हैं, जो माँ के गहने बेचकर और जो पिता के जमीन बेचकर जिंदगी यहाँ गंवा रहे हैं, बरसों तैयारी कर रहे हैं,
हाँ। हम्म।
उन बच्चों के दर्द को कोई नहीं समझ रहा है। उनके लिए क्या ये यूपीएससी एक टास्क है? फर्जी प्रोफेसर बना रहे हो, फर्जी डॉक्टर बना रहे हो, नीट का भी पेपर लीक हुआ था, फर्जी नेट जेआरएफ का भी पेपर लीक हुआ था, अब IAS भी एक ही विश्वसनीय था। अब बाकी और भी एग्जाम एसएससी, ऐसे स्टेट पीसीएस हर जगह आए दिन सुनाई दे रहा है, पुलिस परीक्षा भर्ती हर जगह लीक। तो लीकेज, ये, ये लीक, ये लीक पेपर नहीं हो रहा है, उन माँ बाप के सपने लीक हो रहे हैं, गाढ़ी कमाई लीक हो रही है, उस बच्चे के सपने लीक हो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है, इस देश का भविष्य लीक हो रहा है, क्योंकि किसी भी देश के निर्माण में युवाओं की प्रमुख भूमिका होती है उस देश का। और आज युवा की हालत क्या है, किसी को दिखाई दे नहीं रहा है।
हम्म आखिर में
हमारा सबसे ज़्यादा युवा आबादी देश है और उस युवा आबादी देश के लिए एक कलंक है जो फर्जी तरीके से लोग सिस्टम में जा रहे हैं और जो डिजर्विंग है, दिन रात मेहनत कर रहा है, वो सिस्टम से बाहर है, और जो आवाज़ उठा रहा है उसको दबाने के लिए कई तरीके से षड्यंत्र रच दी जाती है।
हम्म उसको भी दबाने की कोशिश करना। इनके पीछे कौन लोग हैं जो इन लोगों को सपोर्ट करते हैं, जो फर्जी तरीके से?
बड़े बड़े नेक्सस होता है सर, मैं पहले भी बोल चुका हूँ कई मिनट, इन नेक्सस होती है इन लोगों की, बड़े लोगों के।
हाँ। सही बात।
आप और हम नहीं कर सकते हैं। हम लोग जाते हैं सिंपल सा अपने निवास सर्टिफिकेट बनवाने के लिए, इनकम सर्टिफिकेट बनवाने कितना चक्कर काटना पड़ता है।
हम्म महीने लग जाते हैं, सालों लग जाते हैं ये सब।
और इन लोगों का फर्जी मेडिकल एम से बन जाती है सर्टिफिकेट, फर्जी ई डब्ल्यू बन जाता है, फर्जी जो ई डब्ल्यू लाया गया था जिसके लिए जो डिजर्विंग है उनको तो मिला ही नहीं।
हम्म।
ऐसे मेरे दोस्त हैं जानने वाले जो मेरे साथ बैठता था, दो दो बार इंटरव्यू दिया मैंने, पिछले इंटरव्यू में भी दिखाया था आपको, बताया था सारे। तो उन लोग तो उन जो, जो डिजर्विंग थे उनको मिला ही नहीं।
जी जी।
तो भाई साहब ऐसे में होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ।
जी।
ऐसे में देश खोखला होता है, जो सच में डिजर्विंग है। अब ऐसा क्या होगा कि फर्जी तरीके से डॉक्टर बनेगा, वो ऐसे नीट बिना पेपर का लीक करा कर जाएगा वैसे, तो वो क्या करेगा, जाएगा चाकू अंदर छोड़ देगा। इसीलिए तो बड़े इंटेलेक्चुअल लोग, पैसे वाले लोग, मिनिस्टर्स लोग और बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट लोग विदेशों में जाके इलाज कराते हैं। तो ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिशियंस जो नेक्सस है, इस नेक्सस को अभी इस बात को मतलब आपके चैनल के माध्यम से बोल रहा हूं कि जब तक नेक्सस टूटेगी नहीं, लोग अवेयर्स नहीं होंगे अपने राइट्स, ड्यूटीज, अकाउंटेबिलिटी को लेकर, तब तक फर्जी लोग डॉक्टर भी बनेंगे, फर्जी प्रोफेसर भी बनेंगे, फर्जी IAS भी बनेंगे और अदर अदर एग्जाम्स में लोग सेलेक्ट हो ही रहे हैं, सबको पता है।
हम्म। खत्म करना। हम्म, चलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
दिल से।
तो दोस्तों ये एक वीडियो था जो यहाँ पर रियलिटी के ऊपर है। ऐसे बहुत से लोग हैं जो अलग-अलग तरीके से फर्जीवाड़ा कर रहा है यहाँ पर और बहुत से स्टूडेंट्स इनके शिकार हो रहा है। हमारा मकसद ये था कि हमारे जो भी सब्सक्राइबर है, जो भी यहाँ पर स्टूडेंट्स है, जो यहाँ पर mukherjeenagar में आ रहा है या फिर दिल्ली में upsc की तैयारी करने आते हैं, ताकि वो सावधान रहे आ, ऐसे लोगों से जो ये सब बड़े-बड़े सपने दिखागा, आपको धोखा देते हैं, आपको शिकार बनाते हैं, आपसे पैसे वसूला जाता है। ठीक है, तो इन सभी लोगों से आप सावधान रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक पहुँचाइए ताकि वो भी जागरूक हो, वो भी इनके झांसे में ना आए। वीडियो को आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे एक नया वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।